हेलो दोस्तों नवाभी शौक में आप लोगा फिर से सौगत है और जैसे कि आप देख रहे हैं यह क्या पहतरीन कलाकारी है जी हाँ इन्होंने छे तरेके से ठड़े की डिजाइन दी दिये और यही है इनकी खासियत और यह है अपने शानु रस्तोगी वाई जी हाँ जिन से म मैंने बस इनका जो वीडियो डाला था उसमें इनका कॉंटेक्ट नंबर नहीं रहता था वह इसलिए रहता था क्योंकि यह केवल कुछ लोगों के लिए या कह सकते हैं सिर्फ चुरिंदा लोगों के लिए पतंग बनाते थे लेकिन मैंने जब इनको बहुत प्रेशर किया तब इन्होंने कहा चलिए ठीक है आपके चैनल के लोगों के लिए भी मैं बनाने के लिए तैयार हूं और जो आप डिजाइन देख रहा हो दोस्तों यही इनकी खासियत है कि हर कोई चाहता है इनकी पतंग लेना और देखिए क्या खुबसूरा डिजाइन इनकों बनाई है जी हाँ इनकी पतंग ऐसी होती है कि आप बस उस पतंग को लेकि आप देखते ही रहोगे आप हिम्मत ही नहीं कर पाओगे इनकी पतंगों को उड़ाने की क्योंकि ऐसी गजब की डिजाइन बनाते हैं कागच पे कि बस मन करता है इसको फ्रेम करके और दिवालों पे सजा द देखे क्या खूबसूरत हर ठड़ा इनका एक नायाब खूबसूरत डिजाइन से भरपूर है कागच पे तो करते ही है डिजाइन लेकिन डंडी पे भी जो डिजाइन बनाते हैं वो एक माशालला बहुत ही खूबसूरत चीज है और देखे क्या इन्होंने एक गड़ेश जी की ऐसा लगता है कि खुद गड़ेश जी उसमें समा गए हैं कागच में आके और देखे क्या खूबसूरत देख तो खलर कॉंबिनेशन जो इनका है ये बहुत खूबसूरत होता है देखिए अब ब्लैक पर ये हलका ओरेंज सा क्या खुबसूरत है शानु भाई हमारे चैनल पर बहुत दिनों से जुड़े हैं और शानु भाई पेशे से तो जैलर्स है जी हाँ इनका जो काम है ये जैलरी का काम है इनका और ये बस एक समय मिलता है कभी गदार तो जुड़ जाते हैं इनका एक वीडियो भी पड़ा था जिसमें मैं इनके घर पे गया था इन्होंने पतंगबाज ही कर रहे थे और बहुत खुबसूरत पेटश काटते हैं और क्या खुबसूरत ये देखिए बहुत दिनों बाद इनका वीडियो आया है कुछ समय पहने मैं जब बरेली गया था तब मैंने इनकी जो में ख्याल से चीज तीज पतंगे जो इन्होंने बनाई थी वो मैंने आप लोग को दिखाई थी और ये देखिए अब ये तैयार हुई है गसब की जो इनकी पतंगे है वाह माशालला मज़ा आ जाता है जब कभी ऐसे कोई कलाकार को अपने आँखों के सामने दी ये देखिए वाह कलर कॉम्पिनिशन देखिए गसब यार रेड वाइट और क्या गसब है मतलब मुझे समझी नहीं आता कि ऐसे जो कलाकार होते हैं ये सोचते कहां से हैं कि ये कलर इस पे करेंगे और ये गसब यार शायद लोग ने अपने दिमाग में ही वो कलर बना लिए है ऐसे कलाकारी देखता हूं तो एक पिचल यादाती है तारे जमीन पे जी हाँ वो लड़का जो था क्या खूबसूरत कलरों के साथ खेलता था और जब से मैंने ये चैनल बनाया और ऐसे लोगों के सद मिला जैसे शानु भाई हो गए जहीर भाई हो गए जहीर उस्ताद जहीर नियाजी हो गए उस्ताद इर्फान खानदानी हो गए कॉलकटा के काइड मेकर को मैंने कवर किया कुछ अश्विनी उपाध्धाय थे अपने बरेली के उनको कवर किया ये सब ऐसे ऐसे लाजवाब कलकार निकले हैं दोस्तों कि बस इनकी पतंगे मन करता है बस आप देख लो बस देख कही तसल्ली मिल जाती है जो जो कोई हाथ म में ले ले वो तो बात यह लगए यह देखिए गजब का कॉम्बिनेशन एक और देखिए दोस्तों अगर आप रेट की बात करेंगे तो इनकी पतंग का वैसे तो अनमोल है इनकी पतंग लेकिन जो कॉस्ट है वो आपको शानु रस्तोगी जी ही बता पाएंगे और वो और आप मानों कि नहीं यह जो कलर पतंग है धाय तीन सो चार सो रुपए तक जाती है तो आप लोग को अगर चाहिए तो आप लोग इनको जो निचे वाटसाफ नमबर दिया है वाटसाफ करिएगा और यह आपको बता देंगे कौन सी पतंग आपको स्नाइप शॉट लेना है अब इस दिन है कि यह पतंग किस कोस्ट की पड़ेगी और आप चाहो तो ले सकते हो दोस्तों अगर आप लोग सोचोगे कि धाय तीन सो चार सो पाम सो रुपए बहुत जादा होते हैं तो आप ज़रा महनत देखेगा इस पतंग में कितनी करी गई है एक एक कागश को जो हफ्तों लग जाते हैं पहले जॉइन करिए फिर रखिए फिर उसके बाद जब सूख जाए कागश तब आप निकालिए फिर ठड़ा लगाई ये फिर रखिए फिर आप काप लगाई ये तो ये सब असान खेल नहीं है ये देखिए क्या कलर कॉमिनेशन है और इसमें एन ब्लैक का जो कॉमिनेशन वह भी कागशी है तो एक अब गिनी नहीं पाएंगे आप जब हाद में लोगे तब गिन पाओगे मिखाल से कुछ नहीं तो 20 से जादा जोड़ है इसमें अब आप सोचोंगे ये पतंग अगर आपको 15-20 रुपय मिल जाए या 40 रुपय मिल ज आप से तो मैं अगर इस पतंग को परचेस करना चाहूं तो मैं बस शानु भाई से कहोंगा शानु भाई आप जो रेड़ बता उसका डबल देने को तैयार हूं कि मुझे पता ही नहीं है कि इसमें कितनी मेहनत लगी होगी और मेहनत इसी लिए लगती है कि आप देख लोग अब यह कलर कॉमिनेशन देखिए पतां का जरा हूं देखने हैं यह पुराना वाला आप यह कापे लगेंगे समय अजी और इनकी काप में भी डिजाइन होती है ठड़े में होती होती है कापों में भी डिजाइन होती है एक चीज़ तो मानूँगा शानुबाइक साथ जो भी मनाते हैं बहुत लगन से मनाते हैं कोई जल्दवाजी नहीं कोई कुछ वह ऐसा नहीं एक पतंग पर अपना भरपूर्ट समय देते हैं और इसलिए बहुत सारे लोग दिवान हैं इनकी पतंग के अपने काणपूर के एक हैं कमल भाई वो तो इनकी पतंग जब भी देखे होंगे तो तुरांट फोंग चला जाएगा उनके पास कि वह यह कित्ती बनी है तो यह दोस्तों एक खासियत है कि जब आदमी मेहनत करता है तो इसको कि बहुत लोग पूछने वाले होते हैं अभी आप वीडियो में देखेगा यह वीडियो पढ़ने के बाद कितने लोग चाहनुवाई को फोन करेंगे कि भाया आप बना दो मेरे लिए भी तो दोस्तों अगर आप लोग को चाहिए तो आप लोग कॉंटाक कर सक हो ठीक है बस थोड़ा सा प्राइस का मेंटर रहेगा लेकिन दोस्तों अगर महनत समझोगे तो समझ जाओगे आप लोग बहुत महनत होती है और कोशिश तो यही रहेगी कि आप लोग पर्चेस करिए शानुवाई का नाम पूरे इंडिया में क्या पूरे वर्ड में होना चाहिए ऐसे कलाकार बहुत कम होते हैं जो ऐसी खुबसूरत बना दें डिजाइने कि लगी ना कि यह पतंग है मुझे तो देखके बिलीव नहीं होता शानुबाई की पतंग हो को कि यह पतंग है कि बस किसी ने बना कि आपको दे दी है आप उसको वह कर रहा हूं बदब ल इने खुद के पास हम शानुबाई की एक हाल से कुछ नहीं तो होगी पंदरा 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 पतंग है लेकिन एक से बड़ की एक हैं ना कोई आपस मैच खाती हैं सब अलग हैं और खुबसूरत डिजाइन है कि कहते हैं शानुबाई की पतंग किसी मिल जाए तो पतंग बाजी की दुनिया में उसने एक महारत हासल कर ली और वो ऐसे नहीं मैं कह रहा हूं आप लोग समझ नहीं पा रहोगे शायद खुबसूरत के साथ पतंग की फिनिशिंग के साथ इनकी पतंग मुड़ती भी अच मुझे मैंने चाहता था कि कोई जब अरस्ति घुश के इतनी खुबसूरत पतंग काट दे मैंने उड़ा के देखी जब मैंने खीची तो एकदम सीधी खीच रही थी तो ऐसा नहीं है कि बस कागत से खेल लिया और पतंग मना दी और ना क्या खुबसूरत इनकी पतंग मृत का खिस्ती है सब कुछ बहुत बेत्री में कि देखे यह वीडियो तो ऐसा लग रहा है कि आपको एक दिन का मना हुआ है जी नहीं एक दिन का वीडियो नहीं मना हुआ है इसको रखा गया है पूरा आराम से सूखने के लिए और उसके बाद काप लगाए जा रही है क्योंकि जल्दबाजी जहां आप करेंगे सारे जोड खुल जाएंगे यह हैं चीजें दोस्तों और मैंने कहा जैसे कि आप उड़ा भी सकते हैं पतंगे ऐसा नहीं है कि इससे लेके आप रख सकते हो पर उड़ाने का दिल नहीं करता क्योंकि कि किसी ने गलती से भी काट दी या कि इतना दिल है कि इस तरह की पतंग को अगर पेच लड़ा सकें तो भाई मैं हैट्स आफ खाऊंगा उसको पर दोस्तों बादलों में ऐसी पतंग जब मैं पतंग उड़ाता था छोटे में तो मुझे कलर पतंगे बहुत पसंद थी मैं प्लेन पतंग बहुत कम यूज करता था और कभी सोचा नहीं था कि जिन्दगी में कोई ऐसे मकाम पर भी आओंगा कि इस तरह की खुबसूरत पतंगे देख पाऊंगा इस चैनल बनाया था तो सबसे पहले इरफान खांदानी जी को देखा था और उनकी पतंग का दिवाना था जब पहली बार रेट सुना सत्त रुपए काला रुपए 30 रुपए तो मैंने खाज रही इतुनी महीँ इब फतंग आती है लेकिन अब जाना तप समझ में आए कि क्यों है यह ऐसे काईमेकर्स है दोस्तों सदोस्तों इर्फान खांदानी जी सभ्सक्राय कि नहीं ना हों तो बहुत हैं लिதो ग बहुrav चैस इन सब की पुछी दोस्तो हाथ में लेतें ना तो घर पर पतंडानी जी की एक हाथ में पतंगी हो और एक हाथ में कि 16 सेत्रा अठारा 20 रुपाइल पौना हो ते लगता है कि कहां से ले आ आ यह पतंग होती तो पतंगी नहीं दोस्तों यह सब खासियत है इनकी पतंगों की और फिर से कहता हूं मैं अगर आप लोग परचिश करना चाहूं कोई दिक्कत को नहीं है और पैसे की तो बिल्कुल टेंशन ना लीजेगा शानु को देने में जी हां ब drama लगेगा लोग बाएई ने पैसा रख लिया और आप पैसा इन्हों ने लिया तो इस यह मान चलिए फिर यह आपकी पतंग में जुड़ जाएंगे कि बस आपकी पतंग मननी है और ऐसा कभी नहीं होता कि जल्दबाजी में खराब चीज बना दें यह अपना समय लेते हैं और तब चीज़े बनाते हैं और मेरे हिसाब से तो अवल दर्ज़ए के काइट में करें कि हर चीज को दंबारी की से सब चीज और दोस्तों इनकी हर चीज अलग है अलग यूनीक चीज़े हैं आप देखिए एक छोटा सा कागच नीचे रखके और उसके बाद चिपकाना देख रहे हैं यह सब चीज़े हैं औ और यह काफट हैटों में डिजाइन भी करते हैं नॉर्मल मुमथती यह उस तरह के चीजों के नीचे नहीं करतें जो जो एल्ला होते हैं जो सोना प्रिगलाने के लिए जो एक छोटा सा सिलेंडर टाइप का यूज करते हैं जिससे आज निकलती है यह उससे बनाते हैं मेहनत, टाइम, पैसा, सब कुछ लगता है, तो मेरे साथ से अगर आप कांटेक करोगे इनको, तो आपको एक ऐसी अनमोल चीज मिलेगी, जो आपको शायदी कभी मार्केट में देखने को मिलेगी, अब देखने को मिल भी जाएगी, तो या तो शानु जी की होगी, या तो शा अनु जीने की होगी, वो मेहनत कोई और नहीं कर पाएगा, इसलिए मैं कहरा रहा हूँ, यूनीक काईट में करें, इनकी हर एक चीज अपने आप में इनकी खुद की स्टाइल है, ना इन्होंने किसी को कॉपी किया है, और ना कभी करेंगे, या इनके खुन के दिमाग में इतनी डिजाइने हैं, यो बनाते चले जाते हैं, बिना यह सोचे कि यह यार उसकी तो नहीं है, यार यह उसकी तो नहीं है, यह जब सेल्फ कॉंफिडेंस है, इतनी डिजाइन बनाने का, तो मुझे नहीं लगता, कुछ होगा ऐसा, चलिए, आप लोग काईट देखिए, बनते हुए, मैं नंबर नीचे छोड़ दे रहा हूँ, आप लोग को जिसको कंटेक्ट करना है, कर सकते हैं, और देखिए, आप फुल वीडियो, और देखिए, कितनी खुबसूरत से डिजाइन है, मेरे साब से तो अभी तक जिसने यह वीडियो देखा है, अभी तक मेरे स समय है, अपना टाइम है, अपने तरीका है, चलिए दोस्तों, नौई शौक में बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्री आप लोग का, आप देखिए, इतने खुबसूरत वीडियो आप लोग के लिए लाता हूँ, जो शायदी किसी चैनल पर मिल पाए, तो जिनको मन कर सब्सक्राइब कर लीजेगा, दोस्तों मैंने दो तीर मैसेज आये थे लोगों के, जो पिछला एक वीडियो आया था, उन्हों ने मुझे फॉरवर्ड किया था, तो उसमें दोस्तों एक चीज थी, जो आप लोग बेल पर क्लिक करते हो ना, उसमें आप लोग ने आल पर न सब्सक्राइब करें, ठीक है, और चलिए, सूपर संडे के लिए तयार रहें, इतना बहतरीन वीडियो सटर्डे के हिसाब से घजब का है, और आगे आने वाले वीडियो बंजे के हैं, और और बहुत सारे वीडियो हैं, बने रहें, नौई शौक पे एक से खतरनाक वीडिय अगर आप लोग कुछ भी कमेंट करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहींगे, कर दो कर दो कराल, को मेंटामा हैं, थक्री कमेंटे हैं, प Geralt ऄहां जिल में तो करेशा छेंट करना दोको में वीडियो कुछकते हैं डॉक, जिल मेंटे यह कुछके करना कना हैं, कर दोक्समातों।